हालो एंड गुड मॉर्णिंग एवरिवन दिस इस यूर मेंटर फ्रेंड आकेप सिद्धी की और आज हम लोग पढ़ेंगे एलेक्टो स्टाटिक यूनिट का फिफ्थ लेक्चर और गॉस्थ फिर्म का सेकंड लेक्चर तो स्टूडेंट्स लास्ट लेक्चर में हम लोगों फ्लक्स क्या होता है एलेक्ट्रिकल फ्लक्स लीट रवाइस कर लेते हैं पहले हमने पड़ा था कि जो सॉलिड एंगल है वह मैजर किया जाता है फोर पाई इस्टे रिडियन ने मेजर किया जाता है जो की होता है आपका फोर पाई ओमेगा इस उगल टो फोर पाई इस्टे रिडियन इस्टे रिडियन इस यूनिट ओफ यूर सॉलिड अंगल फिर आता है आपका एरिया वेक्टर डाट इस ऑल्वेस पर्पेंडिकुलर टू दा सर्फेस फिर हमने जाना था एलेक्ट्रिकल फ्लक्स के बारे मारे में उल्वेस के बा क्या था कि इट वाज यूर इडाट डीए और आपका यह इडाट डीए डाट प्ट्रोड। नवर्ट हुआ था स्केलर में तो इडाट वेक्टर में था इस चेलर इन-डी-ए कॉस ी ठीटा और थीटा क्या था एंगल बिट्वीन सिंपड़ता ये एलेक्ट्रिक स्पीड एंडेरिया वेक्टर आइ नेक्टिटिक विन और ऑर अइंवर्ड और एडियर वेक्टर सेङ्चर ओल्वेस परफेंडिक इता प्थंटिक रिडियर आज हम लोग पढ़ने जा रहे है basics of Gauss theorem तो Gauss theorem कहती क्या है Gauss theorem के बारे में अगर हम जाने तो Gauss theorem एक बहुत ही unique formula है जिसमें होता है कि net electrical flux emerging out of any closed surface that is called as your Gaussian surface is equal to one upon epsilon not times the net charge enclosed within that surface फिर से समझें Gauss theorem कहता है कि net electrical flux किसी भी closed surface से जो बाहर की तरफ emerge हो रहा है that is equal to one upon epsilon not times the net charge enclosed हिंदी में समझें अपनी मात्रभाशा में कि कहता है कि electrical flux किसके बराबर होता है one by epsilon not times जो उसके अंदर चार्ज उस दाइरे के अंदर उस surface के अंदर जिसको हम लोग Gaussian surface कहते हैं उसके अंदर जितना charge enclosed है तो that is called as your electric flux electric flux के हमारे पास आप देख सकते हैं दो formula है एक यह और एक यह तो जैसे मान लो कि एक कोई हमारा स्फेर है स्फेर के अंदर एक थ्री कूलम का और एक 8 कूलम का एक माइनस सिक्स कूलम का चार्ज है तो जैसे यहां पर हमें पता करना है कि इस सरफेस से बाहर की तरफ कितना एलेक्टिकल फ्लक्स आ रहा है एलेक्टिकल फ्लक्स को पिछले lecture में अलरी इसके concept को हम clear कर चुके हैं कि flux का मतलब होता है एलेक्टिक फ्लक्स का मतलब होता है number of magnetic field lines passing through any particular surface area तो इस close surface कितना flux बाहर आ रहा है इन चार्ज की वज़ा से तो हम लोग क्या करेंगे समय में पहला example लिया है तो flux कितना होगा one upon epsilon not times net charge enclosed तो इसके अंदर जितने भी charge होंगे सब को हम लोग क्या कर देंगे जोड़ देंगे दाट मेंस कि 3 plus 8 plus 6 it will be equal to 17 upon epsilon not यह 17 into 1 upon epsilon not यह 1 upon epsilon not into 17 ठीक है और इसकी unit क्या बनेगी फ्लक्स की unit क्या बनेगी यह होता है थीटा के तो कोई unit लेते है नहीं हम लोग कि इसमें होती है एलक्टिक फ्लक्स जैसे माल लो एक दूसरा कुस्चन है एक क्यूप है हमारे पास क्यूब शर्ट क्यूब अब्जेक्ट कि यह भी स्फेर था तो यह भी एक एक थ्री दामेंशन था अइसकी साइड माल लो हमारी ए है और इसके अंदर माल लेते हैं कि एक थ्री क्यू और एक टू क्यू चार्ज इंक्लोजड है साइन नहीं दिया तो आवियसली पॉजिटिव चार्ज है तो नेट एलेक्रिकल फ्लक्स यहां से कितना आ जाएगा कि वन अपॉन अपसाइलम नौट ताइम अच्छा अगर आप से पूछे टोटल फ्लक्स इमर्जिंग आउट इस क्यूप के इस क्यूप से बाहर कितना फ्लक्स आ रहा है बाहर की तरफ तो दाट विल भी वन अपॉन अपॉन अप्साइलम नौट ताइम नेट चार्ज इंक्लोज्ड चार्ज इंक्लोज्ड क्या होगा टू क्यू प्लस थ्री क्यू तो टू क्यू प्लस थ्री क्यू कितना आएगा यहां पर आ जाएगा फाइव क्यू इंटू वन कितना हो जाएगा फाइव क्यू अपॉन अपसाइलम नौट जैसे मान लो एक हमारे पास closed surface है जिसके अंदर एक माइनस 3 कूलम का प्लस 8 कूलम का माइनस 2 कूलम का प्लस 4 कूलम का चार्ज रखा हुआ है पूछ ले कि find the electrical flux emerging out of this closed surface इस closed surface ते total कितना flux बाहर आ रहा है तो इसका बतलब होगा यह होता है one upon epsilon not times net charge enclosed within that area that is under consideration तो सारे चार्ज के जोड़ेंगे कितना आएगा 8 plus 4 minus 3 minus 2 simply add कर देंगे तो net flux कितना आएगा one upon epsilon not time seven यह का सकते हो seven upon epsilon not कि तो आचा नॉर्मली हमने बताया भी था no net in clone net in close charge निकालना है तो सबको simply add कर दो और यह charge की property भी होती है कि charge can be added simply as a scalar one scalar की तरह सकते हैं तो यह क्या था आपका total flux कितना बाहर आ रहा है कि उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को चीज़ समझ में आई होगी इसे नोट करें फिलाल हाँ में जुरिए हम जुया है हाँ तो चलिए हम जुरिए हम आप लोगों का आप कर दिके आपके दो में आपके आपके लोगों कर दो प्यों कर दो हम लोग स्वड़ा सा आगे बढ़ते हैं यसे मान लीजिए कि यह कोई क्यूब है बहुत इंपोर्टन क्वेस्टेन है यह इसके सेंटर पर बीच में एक कहीं पर क्यूब चार्ज रखा है प्लस क्यूब और आप से पहला पूछ सकता है find the total flux, find the total flux emerging out of the all surfaces, all faces of the cube क्या होगा नट-Flux हमने क्या पढ़ा है? क्या पढ़ा है? 1 upon epsilon not time, net charging close इस डाइरे के अंदर कितना charging close है Q, तो यह हो जायागा Q upon epsilon not कि अगर कह दे फ्लक्स थ्रूं कि वन फेस कि फेस ऑफ दी एक फेस से कितना जा रहा है यह बात देखे गौर करने वाली है इसका इसकी साइड एक तो लिंद बिरिट लिंद और हैट सब एक क्यूब है नहीं है कि अब कहरा है कि एक फेस से कितना जा रहा है थोड़ा सा कॉमन सेट लगाना है तो फ्लक्स थ्रूं कि टोटल व्लक्स है तो टोटल पक्स क्या है एक क्यूब में कितने फेसेज होंगे सिक्सेज दोए चारो दीवारे सीलिंग और ग्राउंड या कैसकते वर्ट तो छे चे चे साईड से या कह सकते हो six faces से इतना फ्लक्स निकल ला है आधा तो फ्लक्स थूरू वन फेस कितना हो जाएगा क्यों पॉपॉन अपसालम नॉट या कह सकते हो एक एक फेस से कितना निकलेगा और एक फेस्स से कितना निकलेगा क्यूब आपसालम नौट उम्मिद करते हैं कि यह चीज आपको समझ में आई होगी अब जैसे मान लो कि एक हमारे पास क्यूब है दूसरा एक्जामपल और इसके अंदर एक डाइपोल लगता है मालो क्या होता है फिर टाइपोल के बारे में बहुत पहले से जानते हैं कि डाइपोल क्या होता है it is a combination of two equal and opposite charges placed at a very smaller distance तो एक minus Q charge है एक plus Q charge है तो 1 upon epsilon naught times net charge in close क्या होगा simply charge को जोड़ना है scalar की तरह q minus q यह आगया 0 यहाँ पर आएगा 0 0 into 1 upon epsilon naught is also a 0 तो अगर अंदर का net charge scalar sum करने के बाद 0 आता है तो net flux भी क्या होगा 0 होगा एक concept यह भी हो सकते हो कि इन दोनों के field lines एक दूसरे को cancel out कर देंगी so there will be no flux emerging out of the surface चाहे पूरे six faces से हो जाए चाहे किसी एक surface हो जाए कहीं से भी कोई flux नहीं आए लबार ठीक अब जैसे मान लिजिए आपका यह दूसरा अब जैसे मान लिजिए कि एक क्यूब दे दिया गया कि यह थोड़ा सा जड़ा इंपोर्टेंट है conceptual दादा है एक क्यूब दे दिया गया आपको यह मान लिजिए क्यूब है अभी तक क्या कर रहे थे में चार्जेस को इस क्यूब के अंदर रक रहे थे, लेकिन ने क्या किया कि ने क्यूब के इस क्यूब की क्यूब की रुआ aúnऑ क्यूब दिक इक गया और स्पाइब्स आहीं रहा होगा तो यहां पे थ्वधास सा लॉजिक लगाना है माद लुग ये चार्ज लॉजीक ये लगाना है कि अगर मैंजिन करो तो यहां पर भी क्यूब होगा इस शूंब खंच रहा हूं वह आनों झाल फीलिंग समझिए से पर एक क्यूब उस एंड पर भी होगा ऐख यह तो इसी के दाइरे में हो गया चार क्यूब ऊपर रख्या हो गयी हो एहां कि चार अब जाकर इसको बिसिकली करना क्या होता है उसको completely ढखना होता है तो उसको ढखने के लिए समाजला यह कॉझेश समझें यह तो इसको कवरण क्विली क्या करना पढ़ेगा से एक क्यूब इधर भी लगाना पढ़ेगा इमेजनरी की कि एधर विलकाना पढ़ेगा अब इसके उपर भी लगाना पढ़ेगा तभी गृसक्त दया है तो यह कुछार्ज 8 Q मैं फ्लक्स अपलाई करेगा तो कहते हैं that total flux through eight cubes कितना होगा अब यह धक गया है पूरा पेक हो गया तो कितना होगा वान अप्पॉन एपसालम नौट टाइम अब यह आठो cube का देखोगा तो क्या हो जाएगा क्यूंक्लोस तो यह कितना हाग गया आठ cube में यह flux अप्लाई कर रहा है अगर हम कहें कि return cardboard यह हो जाएगा फ्लख्स थ्रौ मैं ऐसे इंटू किउपन उसे लौट यह हो जाएगा उम्मीद करते हैं कि है आप लोगों को समझ में होगी फिर आते हैं फॉर्थ पॉइंट पॉइंट पैं फॉर्त पॉइंट न माल लो कि यह एक हमीस्फेर है कि यह एक हेमिस्फेर है और यहां पर प्लस क्यू चार्ज रखा है तो बहुत देखे चार्ज की फीड़ लाइन क्या हो रहे होंगे इधर भी जा रहे होंग बाहर के तरफ पारलो पूछ ले फाइंड टोटल फ्लक्स से फाइंड टी टोटल find the total flux emerging out of the hemisphere hemisphere से कितना flux बाहर जा रहा है तो इसके लिए हम इसको फिट से बनाएंगे एक बार और यह माल लो क्यों है यह माल लो इसका रेडियस आर है ठीक तो इसको ढखने के लिए क्या करेंगे एक इमेजनरी हमिस्पेट लगा दिन तक यह पूरा ढग जाए अभी हर तरफ जा रहा होगा फ्लक्स मतलब फ्ली लाइंस तो टोटल फ्लक्स कितना आएगा दरा बताईए वन अपॉन अप्सालम नॉट टाइम इस पूरे स्फियर के अंदर कितना चार्जिंग क्लोज्ट क्य तो यह आगे क्यू अपॉन अप्सालम नॉट सू फ्लक्स थ्रू यह अगर हम कहें फ्लक्स हेमिस्फियर हेमिस्फियर कितना आएगा टोटल का आधा जाएगा यह कह सकते हो क्यू अपॉन तो स्टुडेंट्स उम्मीद करते हैं कि आप लोग को यह चीज समझ में आई होग कि इसे नूट करें हां तो स्टूडेंट्स अब हमारा अगला टॉपिक है डिराइविंग कूलम्स लॉव यूजीं म्होस लॉव यम्होस लॉम या यूजीं गॉस्ट लॉव यूजीं मुजीं मुण पाई देह द्यू यहर म एब हम क्या करें है कूलम्स लॉव को मिजा प्राइविंगे तो बिसिकली मुद्स लॉव ओन एप्साइलम to rapid स्कौार न्यूटन पर कूलम कि यह किसली यह होता था एक positive चार्ज है कोई बीजार्ज है और मौने क्यू चार्ज है पॉस्टिब पाजिटिफ पॉस्टिफ पॉस्टिफ पोलारिटी का और इस से आर डिस्टिंस पर किसी पॉइंट पर हमें एलेक्टिक फील्ड पता करनी होत तो चलिए इसको गॉस्ट थेोरम से प्रूफ करते हैं इसे मालो एक यह क्या है क्यू चार्ज रखा हुआ है और क्यू चार्ज से मालो हमसे कहा गया कि आप आर डिस्टिंस पे कोई पॉइंट लाई कर रहा है वहां पे आप हमें एलेक्ट्रिक फील्ड बताईए एक तरीका य क्या जिस चार्ज से किसी चार्ज से कुछ दूरी पिका क्यों कि फील्ड लाइन इसकी जो हो रहा है वह से बाहर की तरफ इमर्ज हो रहे होंगी इमाजिन करिए कि हर डिरेक्शन में फील्ड लाइन होगी इसकी इधर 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 कि अंदर एक फील्ड लाइन ऐसे आ रहे होंगे सब ऐसे आ रहे हैं बाहर की तरफ निकल लिए हुए है ना और हमने पढ़ा भी है कि पॉजिटिव चार्ज की वरे से फील्ड क्या होती है रेडियल एंड अब देखिए जिस पॉइंट पर कहा है उस पॉइंट पर हम लोग द लेयर है इसके सेंटर पर चार्ज रखा फ्लक्स बाहर आ रहा है तो टोटल फ्लक्स अगर हम फ्लक्स वाला फॉर्मला लगाएं तो कितना आएगा वहीं से एक सरकल बना दिया सरकल बना दिया तो यहां से यह एक्ट्वल हमने क्या पढ़ा कि फील्ड लाइन हर तरफ जाती यह रेडियल और अउट्वर्ड हर फील्ड लाइन अजा रेडियस अफ शरकल बिहेव कर रही यहां पर इस पॉइंट पर कहा था उसी पॉइंट पर हमने एक स्टेट लाइन खीच के देखा तो एरिया वेक्टर क्या पढ़ा है हम लोगोंने यह वेक्टर यह पर्पेंडि अब आते हैं बास वाले फॉर्मले की तरफ बास वाला फॉर्मला जिसमें अच्छा एक बात और है कि हमने जो फॉर्मला पढाएन फिलक्स का कि वन अपॉन एक्सालम नॉट टाइंप इसमें चार्ज और परमिटिविटे के लागा किसी चीज़ का जिकर ही नहीं उससे मतल अभी नहीं है किस रेडियस का वो है स्फेयर है या किस एज का क्यूब है या किस लेंद्ध ब्रेथ हाइट का आपका क्यूबॉड है इससे कुछ मतलब नहीं है इट डाइलेक्रिकल फ्लक्स दस नॉट डिपेंड अपॉन दी फिजिकल अपियरेंस अफ दो अब्जेक्ट या इस दाइरे के अंदर कितना चाइज इंक्लोज है क्यू तो इसको लिख सकते हैं हम लोग क्यू अपॉन एपसाइलम नॉट इसको दूसरी एक्वेशन नाम दे दो तो भाइया फ्लक्स यह भी है और फ्लक्स आपका यह अगर लेट साइट सेम है तो राइट साइड भी एक् क्यू अपॉन एपसाइलम नॉट अब बात आती है कि यह क्लोज्ड सर्फेस का स्पेरिकल नेचर है जैसे माल लो कि यह चार्ज कोगा नॉस के अंदर देए फिल्ट लाइन कैसे हुगी। इमैजन करो दिस एप्षे तो इसके field lines बाहर के तरफ, हाइ डारेक्शन में, हाइ डारेक्शन में, पीजट पीछ है तब मेरी तरफ भी, हार तरफ field lines बिख्री होंगी, तो यह क्या बनेगा? एक sphere बनेगा, एक sphere बनायेगा, स्कूइर बनाये गाpected зап दूंसरेबियर सेले कितना होगा मैं है यहां प्री देता हूं सार्फेस एरिया और स्पियर सरफेस एरिया और आछ इस्फियर यह होता है फोर पाई स्मॉल आर स्क्वाइर जो भी रेडियश है स्पियर का तो एरिया वेक्टर की जगए एरिया की जगए क्या लिखेंगे सर्फेस एरिया तो फोर पाई आर स्क्वाइर इसको थोड़ा सा रेंज करके लिख दे कि वन अपॉन फोर पाई अपसाइलम नॉट क्यू भाई आर स्क्वाइर यूनिट क्या बनेगे न्यूटन पर कूलम जो की एलेक्टिक फिल्ड की उनिट होती है आप इसको और इसको मैच करा भी जड़ा है ना वही चीज तो स्टूदेंट्स दिस वोज अल बाट यूर डेरिवेशन वाफ कूलम्स लाओ यूजिंग गॉस्थ थेयरम उम्मेद करते हैं कि आपको यह लेक्टिर समझ में आया होगा तो मिलते हैं नेक्स लेक्टिर में थैंक्यू